फ्रेंड्स, आज की वीडियो में किस तरह से हम फोटो की फिनिशिंग करते हैं और कैसे उसका साइज बनाते हैं, किसी भी साइज में पासपोर्ट साइज 4657 जो साइज हमें बनाना है किस तरह से हम उसको बनाएंगे और उसकी ड्रेस किस तरह से हम चेंज करेंगे, आज की वीडियो में हम यही सीखेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सीखते हैं। फ्रेंड्स, photoshop पे आने के बाद यहाँ से डबल क्लिक करेंगे अपनी इमेज को ओपन करने के लिए, यहाँ डबल क्लिक करेंगे। आपकी जहाँ पे इमेज रखी हो आप वहाँ से अपनी इमेज को photoshop में ओपन कर लेना। मैं एक इमेज को ओपन कर लेता हूँ। तो मैंने इस इमेज को ओपन कर लिया है। ये थोड़ी तिरछी दिखाई दे रही है तो इसको हम थोड़ा सीधा करेंगे। सीधा करने के लिए ऑल्ट प्रेस करके और माउस से नीचे की तरफ करेंगे तो इसकी एक कॉपी बन जाएगी। फिर कंट्रोल टी करके माउस को ऊपर ले जाके और इसको थोड़ा इस तरह से हम, तो इस तरह से हम इसकी इमेज को बिल्कुल सेंटर में करेंगे तो ये हमारी इमेज सेंटर में हो चुकी है। अब हम इसको कंट्रोल शिफ्ट प्रेस करके ई प्रेस करेंगे तो ये एक लेयर हो जाएगी। अब हम इसके बाकी हिस्से को क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के लिए कीबोर्ड से एम प्रेस करेंगे या डायरेक्ट माउस से यहाँ टूल में सबसे ऊपर क्लिक करेंगे और इसको फोटो को सिलेक्ट करेंगे। इस तरह से हम इसका सिलेक्शन कर लेंगे। सिलेक्शन करने के बाद ये बाकी का हिस्सा क्रॉप करने के लिए यहाँ इमेज में जाएंगे, यहाँ से हम इसको क्रॉप पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा बाकी का हिस्सा क्रॉप हो जाएगा। इसके बाद कंट्रोल डी करेंगे तो ये हमारा सिलेक्शन हट जाएगा। अब हम इसकी ड्रेस कैसे चेंज करेंगे। ड्रेस चेंज करने से पहले हम इसकी फिनिशिंग कर लेते हैं। हमें इसकी फिनिशिंग करने के लिए यहाँ इमेज में जाएंगे, एडजस्टमेंट पे जाएंगे, यहाँ से ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट पे जाएंगे और इसका यहाँ से ब्राइटनेस कम करेंगे और कॉन्ट्रास्ट बढ़ाएंगे और ओके करेंगे। कंट्रोल एम प्रेस करेंगे तो ये हमारा कर्व्स खुल जाएगा। यहाँ से हम इसको थोड़ा लाइट करेंगे इस तरह से और इंटर करेंगे। कंट्रोल बी प्रेस करेंगे तो ये कलर बैलेंस हमारा ओपन हो जाएगा और यहाँ से हम इसको कलर बैलेंस कर सकते हैं। तो इस तरह से इसकी येलो टोन यहाँ से हम दूर कर सकते हैं। यहाँ फिर इसको ओके करेंगे। आप अपने हिसाब से यहाँ कलर सेट करके फिर ओके कर देना। तो इस तरह से हमारा कलर बैलेंस बन चुका है। अब हम इसको कंट्रोल एल प्रेस करेंगे तो यहाँ से लेवल आ जाएगा। तो इसका ब्लैकनेस दूर करने के लिए तो इस तरह से हम इसका लेवल घटा बढ़ा सकते हैं। आप इमेज में देख के लेवल को अच्छे से सेट कर सकते हैं, घटा बढ़ा सकते हैं इस तरह से। तो मैं इसको फिलहाल इतना ही रख लेता हूँ, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो यहाँ से फिर इसको ओके करेंगे। अब इसकी बैकग्राउंड में थोड़ी इसकी ये शैडो दिखाई दे रही है, तो इसको हटाने के लिए यहाँ से मैजिक टूल लेंगे या फिर अपने कीबोर्ड से डब्लू प्रेस करेंगे तो ये मैजिक टूल सिलेक्ट हो जाएगा। फिर इसको हम यहाँ शिफ्ट दबा के यहाँ क्लिक करेंगे और जितना ये एरिया सेलेक्ट हुआ है फिर शिफ्ट दबा के उसके बाहर इस तरह से हम क्लिक करेंगे तो ये पूरा एरिया सिलेक्ट हो जाएगा। तो हमें इस तरह से ये इसका सिलेक्शन कर लेना है। अगर आपकी इमेज में शर्ट वगैरह ज़्यादा वाइट है, यहाँ पे अगर वाइट उस पर आ जाता है इस तरह से, तो आपको यहाँ से इसका टॉलरेंस कम कर लेना है, इसको आठ या दस पे रख लेना है, फिर इसका सिलेक्शन कर लेना है तो वो वाइट कपड़े पर नहीं आएगा। तो हमें ये सिलेक्शन करने के बाद हम यहाँ सिलेक्ट में जाएंगे, यहाँ इसको फेदर पे क्लिक करेंगे और यहाँ इसको दो का फेदर करेंगे, या नीचे बैकग्राउंड में वाइट कलर रखेंगे। यहाँ से हम वाइट कलर सेलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे और डिलीट डिलीट बटन कीबोर्ड से प्रेस करेंगे। तो ये इस तरह से हमारी बैकग्राउंड बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। आप इसमें जो भी साइज देना चाहे क्रॉप टूल पे जाएंगे या फिर कीबोर्ड से सी प्रेस करोगे तो ये डायरेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। और ऊपर यहाँ पे आप जिस साइज में फ़ोटो बनाना चाहे उस साइज में इसको फ़ोटो बना सकते हैं। जैसे कि चार छः की बनानी है तो यहाँ पे फोर डालेंगे और हाइट में सिक्स और यहाँ रेजुलेशन में थ्री हंड्रेड रखेंगे और यहाँ से इस तरह से हम इसको सिलेक्ट करेंगे और इंटर करेंगे तो ये हमारी फोर बाई सिक्स का साइज तैयार हो जाएगा। अगर आपको पासपोर्ट फ़ोटो बनानी है तो आप यहाँ पे 1.3 और यहाँ पे 1.5 रेजुलेशन 300 रखेंगे, कंट्रोल आल्ट जेड करके बैक करेंगे और फिर से इसका यहाँ पे क्रॉप टूल से इस तरह से हम इसका साइज बनाएंगे तो ये हमारे सामने इस तरह से इसका साइज बन जाएगा और एंटर प्रेस करेंगे तो ये हमारे पासपोर्ट फोटो का साइज बन चुका है। आप दूसरे तरीके से भी साइज बना सकते हैं, कंट्रोल एन करेंगे तो ये न्यू ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप इसमें जो चाहे साइज ले सकते हैं, फोर सिक्स फाइव सेवन आठ दस, तो आठ दस की तो इसमें आपको डिफॉल्ट में मिल जाएगी। और यहाँ से आप जो भी साइज चाहे, जैसे पासपोर्ट लेना है तो वन पॉइंट थ्री, हाइट में वन पॉइंट फाइव और इस तरह से ओके करेंगे और फोटो को माउस से पकड़ के इस सीट पे लेके आएंगे और कंट्रोल टी करेंगे और शिफ्ट बटन दबा के, अगर शिफ्ट बटन ना दबाए तो यहाँ से इस पिन को लॉक कर देना है और माउस से इस तरह से हम इसको छोटा कर सकते हैं। फोटो हमारी सेम रहेगी। जैसे हम शिफ्ट दबा के करते हैं तो लॉक लगाने के बाद हमें शिफ्ट दबाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इस तरह से भी हम अपने फ़ोटो का साइज बना सकते हैं। तो ये हमारे फ़ोटो का साइज बन चुका है। अब हम इसमें इसके पिंपल्स कैसे दूर करेंगे वो सीखते हैं। हम इसके पिंपल्स मिटाने के लिए या हीलिंग ब्रश पे जाएंगे। यहाँ पे आप कीबोर्ड से जे प्रेस करोगे तो डायरेक्ट ये हीलिंग ब्रश आ जाएगी, या फिर माउस से इसको सिलेक्ट कर लेना। यहाँ पे ब्रैकेट से माइनस प्लस कर लेना इसको, और यहाँ हम इसको और यहाँ पे इसको आल्ट दबा के सिलेक्ट करेंगे, माउस से क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको इस तरह से इसके पिंपल्स वगैरह हटा देंगे।
तो ये हमने इसके पिंपल्स वगैरह हटा दिए हैं। तो यहाँ तक हमारी फ़ोटो बन चुकी है। अब हमें फ़िल्टर पे जाना है। फ़िल्टर पे जाएंगे या नॉइस पे जाएंगे, यहाँ पे जेपीजी क्लीनअप ओके करेंगे। यहाँ स्मूथनेस हम 10 भी रख सकते हैं और इसको बढ़ा घटा भी सकते हैं अपनी इमेज के अनुसार, जितना मैं इस पे मैं इस पे फ़िलहाल 20 का स्मूथनेस रख लेता हूँ और यहाँ पे ओके करेंगे। तो ये देखिए हमारी इमेज बिल्कुल ओके हो चुकी है। अब इस पे हमें ड्रेस कैसे चेंज करनी है तो चलिए वो देखते हैं। यहाँ से हम डबल क्लिक करेंगे और जहाँ हमने ड्रेस को रखा है वहाँ से उस ड्रेस को लेके आएंगे। यहाँ से मैं इस ड्रेस को निकाल लेता हूँ। मैंने ये ड्रेस निकाल ली है। यहाँ हम मूव टूल को सिलेक्ट करेंगे। आप कीबोर्ड से we press करोगे तो ये मूव टूल सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और इसको ड्रेस को पकड़ के यहाँ पे इस तरह से लेके आएंगे और यहाँ हमें कंट्रोल टी करना है और यहाँ से इसको पिन को लॉक कर देना है, या फिर आप शिफ्ट दबा के अगर लॉक नहीं करो तो शिफ्ट दबा के इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं, लेकिन मैं फ़िलहाल इसको लॉक करता हूँ और इसको यहाँ पे इस तरह से हम इसका साइज बनाएंगे। यहाँ पे इस तरह से इसको सेट करेंगे। आप फोटो को जूम करके अच्छे से इसको सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे ये हमारी इमेज पे सेट हो चुकी है और यहाँ हम इसको एंटर करेंगे। अब यहाँ तक हमारी इमेज है, तो ये बाकी का जो आपको ये दिखाई दे रहा है साइज, तो यहाँ से हमें इसको मूव टूल पे जाना है और यहाँ से इसको इतना सिलेक्ट रखना है। ये हमने इसको इतना सिलेक्ट रख लिया और फिर इमेज पे जाके यहाँ इसको क्रॉप करेंगे। तो ये हमारी एक्स्ट्रा इमेज क्रॉप हो चुकी है और फिर से हम कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, इसका सिलेक्शन हटाएंगे। अब यहाँ से हमें पीछे वाली इमेज को सिलेक्ट करना है माउस से। यहाँ से हम स्टैम्प टूल लेके ब्रश को छोटा करके ब्रैकेट बटन से और आल्ट प्रेस करके इसको इस तरह से इरेज करेंगे। इस बाहर के हिस्से को जो ये ड्रेस दिखाई दे रही है इसको इस तरह से हम इरेज कर देंगे। अब थोड़ा जूम करके कंट्रोल प्लस करके इसको जूम करके यहाँ से ब्रश को छोटा करके इसको हम कलर को ये ड्रेस पे इस तरह से फील करेंगे। यहाँ से आल्ट दबा के ये कलर उठाना है और इस तरह से माउस से हम इसको फील करेंगे। अब यहाँ पे जो ये थोड़ा बहुत निशान दिखाई दे रहा है तो हमें we press करके मूव टूल लेके यहाँ ड्रेस को सिलेक्ट करके और फिर से स्टैम्प टूल लेना। स्टैम्प टूल लेने के लिए शॉर्टकट की एस है और इसको छोटा करके आप इस तरह से इसको गैप को सेट कर सकते हैं। फिर हम यहाँ पे इसको छोटा करेंगे तो हमें इसका फिर से एक बार पासपोर्ट साइज देना है। यहाँ पे इसको इस तरह से रखेंगे और यहाँ इस, इसको इस तरह से साइज देंगे इसका और इंटर प्रेस करेंगे तो ये हमारी पासपोर्ट फोटो बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। जो ये एक्स्ट्रा बाल दिखाई दे रहे हैं तो यहाँ से पेन टूल को सिलेक्ट करेंगे। पेन टूल की शॉर्टकट की है, कीबोर्ड में पी प्रेस करेंगे तो ये पेन टूल सिलेक्ट हो जाएगा और इस तरह से इसको यहाँ से सिलेक्ट करके बार बार और यहाँ पे कंट्रोल इंटर प्रेस करेंगे और फिर यहाँ पे सिलेक्ट में जाएंगे, या फेदर करेंगे। फेदर अब की बार एक का करेंगे क्योंकि इमेज छोटी है, और ओके करेंगे और डिलीट बटन प्रेस करेंगे। यहाँ नीचे बैकग्राउंड में व्हाइट कलर ही रखना है और डिलीट बटन को प्रेस करेंगे तो इस तरह से ये एक्स्ट्रा हेयर रिमूव हो जाएंगे। तो ये हमारी पासपोर्ट फ़ोटो बनकर तैयार है। यहाँ इसमें बॉर्डर लगाने के लिए कंट्रोल ए करेंगे और यहाँ एडिट पे जाएंगे, यहाँ स्ट्रोक पर जाएंगे, यहाँ पे फाइव रखेंगे और कलर में सिलेक्ट करेंगे, कलर पर क्लिक करेंगे, ब्लैक कलर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ ओके करेंगे और यहाँ पे ओके करेंगे। तो ये हमारा बॉर्डर चारों तरफ बन चुका है। ये ऊपर इसलिए दिखाई नहीं दिया क्योंकि ये अभी जेपीजी फाइल नहीं है, पीएसडी फाइल में है। तो मैं इसको पहले जेपीजी कर लेता हूँ। जेपीजी करने के लिए कंट्रोल प्लस ई प्रेस करेंगे तो ये जेपीजी हो जाएगी। फिर से हम कंट्रोल ए करेंगे और एडिट पे जाएंगे, स्ट्रोक पे जाएंगे और फिर से स्ट्रोक करेंगे तो ये चारों तरफ बॉर्डर इस तरह से आ जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड आप अपने photoshop में फोटो को साफ करके और किसी भी साइज में बना सकते हैं और पासपोर्ट साइज तैयार कर सकते हैं। अगर आपको इनके पासपोर्ट एक्शन द्वारा तैयार करने हैं, मैंने एक्शन पर पहले से वीडियो बना के रखी है, तो आप वहां पे जाके एक्शन कैसे बनता है वीडियो वो देख सकते हैं और एक्शन बनाना सीख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.